चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का लाल बटन दबाना मत भूलें और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। काफ़ी दिनों से मेरे चैनल पे कई सब्सक्राइबर्स दोस्तों ने पूछा कि सर एक पोर्टफोलियो बनाइए 1 लाख का। तो देखा जाए तो हज़ारों कंपनियां हैं अपने जो लिस्टेड हैं, और उन कंपनियों में हमें ये देखना होता है कि कौन सी ऐसी कंपनियां हैं जो हमें अच्छा रिटर्न्स आने वाले लंबे समय के निवेश करने पे मिल सकता है। तो होता क्या है कि हमें पहले प्रॉफिट देखने की बजाय हमें ये देखना है कहीं हमें लॉस तो नहीं करेंगे, मतलब जो हमने पैसा अपना डाला कहीं वो कम तो नहीं हो जाएगा। भले ही हमें प्रॉफिट कम मिले चलेगा, लेकिन हमारा पैसा सुरक्षित रहेगा और हमें थोड़ा फिक्स डिपॉजिट से भी ज़्यादा अगर दुगना तिगुना में मिलता है तो भी एक संतोष का विषय होना चाहिए। बहुत ज़्यादा लालच मार्केट में मेरे ख़्याल से अगर आपको साल का 25-26% भी रिटर्न मिल रहा है that is better. Mutual funds भी अगर आप देखें पिछला साल या एक डेढ़ साल से तो बहुत ज़्यादा उनमें रिटर्न्स नहीं रहा, हार्डली अगर 15 से 20% वहाँ पे मिल जाता है तो भी म्यूचुअल फंड्स are best. तो उसी तरीके से हम अगर डायरेक्ट अगर हमें नॉलेज है या हमारे सब्सक्राइबर्स को नॉलेज है तो उनको भी ऐसी कंपनियां चुनना चाहिए कि हमें कम प्रॉफिट मिले लेकिन अच्छा रिटर्न मिलता रहे। उसी सिलसिले में आगे बढ़ते हैं तो मैंने कुछ 10 कंपनियों के स्टॉक्स की लिस्ट एक तैयार की है कि अगर हम 10-10 हज़ार के कुछ शेयर्स लें दसों कंपनियों के 1 लाख के अंदर, तो हमें कौन कौन से स्टॉक्स लेने चाहिए, वो मैंने लिस्ट बनाई है, आपको अभी दिखाता हूँ यहाँ पे। और जो पहली कंपनी है berger paints की, एक बेहतरीन कंपनी है और इसका CMP 331 रुपये आज है तारीख 11 जून 2019 है और समय हो रहा है करीब 1:30 बजे है। तो इस लिहाज से हमने लमसम एक रेट पकड़ा हुआ है क्योंकि आज उतार चढ़ाव काफ़ी है, कभी 1 रुपये 2 रुपये नीचे ऊपर हो रहे हैं, तो हमने एक प्राइस पकड़ लिया है जो आज की करंट समय पे जो इसका प्राइस चल रहा है। तो berger paints की करंट प्राइस 331 रुपये और 30 क्वांटिटी जिस पे आपको 9,930 रुपये। उसी प्रकार बजाज फाइनेंस में हमने 3 क्वांटिटी लेने के लिए यहाँ पे रिकमेंड किया है कि 3525 रुपये का भाव पे ट्रेड हो रहा है और 10,575 रुपये के आएंगे। ashok leyland भी हमने auto सेक्टर का इसलिए रखा, हालांकि auto सेक्टर पे बहुत ज़्यादा अभी फ़िलहाल एक डेढ़ साल में कुछ ऐसा चमत्कार होने की आशा नहीं है क्योंकि काफ़ी अभी उस पूरे सेक्टर पे ही दबाव है। इस वजह से अभी जैसे मारुति सुजुकी के कल एक न्यूज़ मैंने पढ़ी कि वो 18% के करीब अपना प्रोडक्शन कम कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली एक बड़ी खबर है ही। तो इस तरीके से चाहे tata motors हो, चाहे मारुति सुजुकी हो, चाहे ashok leyland हो, सब पे दबाव बना हुआ और सब अपने काफ़ी हाई से नीचे पे हैं। बट मुझे ashok leyland इसलिए अट्रैक्ट करता है क्योंकि बसेस बनाता है और इलेक्ट्रिक जो बसेस के इनके पास ऑर्डर्स हैं उस लिहाज से अभी ashok leyland मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और छोटी प्राइस भी है। तो यहाँ पे 100 क्वांटिटी अगर आप लेते हैं 9,951, 9,100 रुपये के आसपास है, 91 शेयर्स। motherson sumi ये भी इसी से रिलेटेड है, जैसे कि ये auto एंसिलरीज जो कंपोनेंट्स पार्ट्स होते हैं, जो auto जितने भी कार्स हैं या जो भी इस तरीके की गाड़ियाँ हैं, तो एक auto एंसिलरीज की अच्छी कंपनी है। मिंडा इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, लेकिन मैंने motherson sumi को यहाँ पे रखा, बोनस वगैरह भी देती है ये, तो इसी लिहाज से 118 के भाव पे ट्रेड कर रहा, 85 शेयर 10,030 रुपये के। और Britannia इंडस्ट्री एक FMCG की, अब Britannia और ITC, मैंने ITC क्यों नहीं रखा? ITC का दरअसल क्या है कि अभी वो मेनली उनका जो सेगमेंट है टॉप सेगमेंट में ज़्यादातर उनका तंबाकू से है, जो सिगरेट है, तो अभी वो बिस्किट्स वगैरह खाने पीने की चीज़ों में थोड़ा सा ज़्यादा वो बढ़ा रहे हैं। जब उनका वो बढ़, तो मुझे लगता है अभी उसमें टाइम जाएगा। और Britannia इंडस्ट्री टोटली आप ब्रेड, बटर और बिस्किट्स वगैरह ये फुल्ली जो है कंज्यूमर से रिलेटेड है, तो मुझे ये ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है, इसलिए मैंने Britannia इंडस्ट्री को रखा। 3 शेयर्स ही लीजिए। TCS मुझे एक लार्ज कैप कंपनी है, सॉफ्टवेयर IT की, तो ज़बरदस्त कंपनी लग रही है मुझे और आगे आने वाले समय में भी अच्छा करेगी। और इसका 2260 रुपये प्राइस पकड़ के हमने 4 शेयर्स के लिए रिकमेंडेशंस दी है। IGL Indraprastha gas limited एक ऐसी कंपनी है जो आप जैसे कि आप अभी सिलेंडर ले रहे हैं, तो ये महानगरों में बेसिकली ये पाइप के द्वारा गैस पहुंचा रही घरों घरों में, बिल्डिंग्स में, तो ये भी एक बेहतरीन है और इसका काफ़ी पास्ट अच्छा भी रिटर्न रहा है और आगे आने वाले समय में भी काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको मिल सकता है। Bandhan bank, मैंने HDFC bank भी कहने की कोशिश की थी, फिर मुझे लगा कि bandhan bank भी काफ़ी अट्रैक्टिव बैंक है और हाल ही में लिस्टेड हुई है और इसके बारे में मैंने कई वीडियोस बनाए हैं और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि bandhan bank, क्योंकि इनकी रिटेल बैंकिंग बहुत ज़बरदस्त है और गृह होम फाइनेंस को भी इन्होंने अपने अंडरटेक कर लिया है, तो इस लिहाज से bandhan bank मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है लंबे समय के लिए, 5 से 10 साल में बहुत ज़बरदस्त आपको पैसा बना के देने वाला है। deepak nitrite अभी मैंने वीडियो बनाया था 2-3 दिन पहले, तो इसमें काफ़ी अभी गिरावट भी आ गई है। तो गिरावट इसलिए आ चुकी है क्योंकि फ़िलहाल मुझे लगता है ऐसा क्योंकि इसमें कोई बहुत ऐसी बुरी खबर तो नहीं है और आज का भाव जो ट्रेड कर रहा है 277 रुपये, तो हो सकता है कि लोग प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हों और नीचे के लेवल पे ख़रीदारी हो। तो एक chemical की ज़बरदस्त कंपनी है, इसका वीडियो आप चाहें तो मैं लिंक भी अभी कमेंट बॉक्स में या फिर उसमें डैशबोर्ड में डाल दूंगा इस सारे stocks के। और Sakuma exports भी काफ़ी गिर चुका है, लेकिन एक्सपोर्ट्स में ये बहुत ज़बरदस्त कंपनी है और लंबे समय के निवेशक इसमें काफ़ी अच्छा return प्राप्त भी कर सकते हैं। तो मैं इन जितने भी stocks हैं 10, और मैंने जो रिकमेंड किया कितने शेयर लेने चाहिए जो 10,000 के अंदर आए, और इस वजह से टोटल अगर हम 10 stocks ख़रीदते हैं इस इतनी क्वांटिटी में तो टोटल होता है 98,007 रुपये, मतलब मैंने 1 लाख के अंदर ही कर दिया। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि मैंने जो अपनी तरफ से एक बेहतरीन stocks बताने की कोशिश की है, मोस्टली इसमें लार्ज कैप कंपनियां हैं। एक Sakuma export है वो जो माइक्रो कैप कंपनी, लेकिन एक्सपोर्ट की ज़बरदस्त कंपनी है। deepak nitrite भी मिड कैप कंपनी है और बाकी मोस्टली लार्ज कैप कंपनियां हैं। तो इस तरीके से मैंने बहुत, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ऐसी कोई कंपनियां बताऊं जो बहुत ज़्यादा, जैसे कि अभी yes bank में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है तो इसमें मैंने रिकमेंड करने की कोशिश नहीं की, हालांकि लंबे समय के लिए वो भी बहुत अच्छा स्टॉक है। मैनेजमेंट की प्रॉब्लम हो सकता है थोड़े दिन में सॉल्व हो जाए। और इस तरीके से बहुत सारे stocks चुनना बड़ा कठिन हो जाता है। फिलहाल एशियन पेंट्स भी ज़बरदस्त है, लेकिन मैंने berger paints ही इसमें क्योंकि अच्छे रिटर्न्स ने दिए और आने वाले समय में पेंट्स का क्या कारोबार ऐसा है कि ये कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, इनकी सप्लाई डिमांड, क्योंकि हर इंसान अपने घर पे पेंट करवाना चाहता है। और भी कई इनके सॉल्यूशंस हैं, काफ़ी डिज़ाइंस वगैरह के। तो पेंट का ऐसा कारोबार है कि जितने भी घर हैं, चाहे दिवाली का त्यौहार हो, चाहे कुछ सालों के बाद फेड हो जाता है, तो फिर लोग अपने घरों को पेंटिंग करते ही हैं, तो इनका माल बिकता रहेगा। फाइनेंस में ज़बरदस्ती NBFC के सेक्टर में बजाज फाइनेंस को मैंने इसलिए कहा क्योंकि बजाज फाइनेंस मुझे अभी बहुत दमदार लगता है। अभी तो ये 3525 कुछ नहीं है, अभी मुझे लगता है 30,000 तक भी जाना चाहिए आने वाले कुछ सालों में, जिस हिसाब से इनका रिटेल व्यवसाय है। ashok leyland के बारे में बता चुका हूँ, motherson sumi के बारे में बता चुका हूँ और Britannia के बारे में बता चुका हूँ। तो अलग अलग सेक्टर की एक एक कंपनी मैंने रखने की पूरी कोशिश की है। तो एक तरीके से फिर मैं बता देता हूँ, berger paints की company, Bajaj finance non banking financial company है कॉरपोरेशन, और <clears throat> ashok leyland auto sector से है, motherson sumi auto ancillaries से है, Britannia इंडस्ट्री FMCG की है, Tata TCS Tata consulting service IT software solution से है, और IGL Indraprastha gas limited ये है गैस सप्लाई की, और bandhan bank एक ज़बरदस्त बैंक है, deepak nitrite chemical की ज़बरदस्त, और Sakuma export की कंपनी है जो दाल चावल एक्सेट्रा और सीड्स वगैरह एक्सपोर्ट करती है अलग अलग कंट्रीज़ में। तो बेहतरीन 10 कंपनियां और मैं आपके समक्ष इनको पेश कर रहा हूं। आप जो भी चाहें अपने हिसाब से थोड़ा थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं क्वांटिटी आपके अपने फाइनेंस के हिसाब से। जो लोग 1 लाख का पोर्टफोलियो तो इस अकॉर्डिंग इसके ले लें, या कुछ ऑप्शंस भी मैंने, जैसे मैंने बताया कि berger paints में एशियन पेंट्स भी हो सकता है, बजाज फाइनेंस में मन्नापुरम फाइनेंस भी अट्रैक्टिव लग रहा है, अभी थोड़ी सी गिरावट पे भी मिल रहा है, अगर और गिरावट मिलता तो आप प्रॉपर भर लीजिए। ashok leyland और मारुति सुजुकी का काफ़ी एक हैवी प्राइस है, तो थोड़ा सा इस बजट के उसमें, हालांकि वो भी अच्छी कंपनी है, तो इस पोर्टफोलियो में थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा। और motherson sumi, मिंडा इंडस्ट्री भी हो सकता है, Britannia industry, Hindustan Lever limited, ITC भी है, TCS है, इन्फोसिस में भी आप कर सकते हैं, IGL है, आप महानगर गैस लिमिटेड भी है, Bandhan bank, HDFC bank भी है, deepak nitrite और chemical की अतुल इंडस्ट्री, आरती इंडस्ट्री भी थी, लेकिन थोड़ी सी प्राइस बड़ी थी उनकी। Sakuma export में एक KRBL भी है, वो भी मुझे बहुत अट्रैक्ट करती है, बासमती राइस का उसका कारोबार है एक्सपोर्ट का। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए 10 stocks चूज़ किए हैं और मैं इनके कोशिश करूँगा लिंक्स भी डाल ही देता हूँ। तो इनके वीडियोज़ भी ऑलरेडी बने हुए हैं, आप चाहें तो जो कंपनी उसका वीडियो भी आप देख सकते हैं, उसके फंडामेंटल्स देख सकते हैं, उसके रिटर्न्स देख सकते हैं और उनके नेट से कुछ कुछ कंपनियों के एक दो क्वार्टर के रिजल्ट्स ख़राब आए हुए हैं, लेकिन जिस कंपनी में लगातार जिनके फंडामेंटल्स अच्छे नहीं आ रहे, जिनके फाइनेंशियल्स अच्छे नहीं आ रहे हैं, जिन पे कर्जा बहुत ज़्यादा है, तो उनको हम अवॉइड करेंगे भविष्य में, इसलिए मैंने उनको नहीं रखा इसमें। अगर फ्यूचर में भी लगातार इन कंपनियों में से किसी का रिजल्ट्स अच्छा नहीं आ रहा लगातार, तो उसको हम लोग अवॉइड करेंगे। इसलिए कोशिश की है कि आपको अगर इस 10 stocks में 8 ने भी अच्छा परफॉर्म किया और लगातार रेगुलर आपको return देते रहे, तो आपको रईस बनने से कोई नहीं रोक सकता और आप अपनी क्षमता के अनुसार portfolio आप घटा बढ़ा भी सकते हैं। मान लीजिए आप SIP करते हैं तो हो सकता है कि इस महीने आपने 30 stocks ले लिए, अगले महीने थोड़ा सा ज़्यादा भर लिया। अब इनमें से एक स्ट्रेटजी और हो सकती है कि मान लीजिए stocks में किसी कारणवश, किसी न्यूज़ की वजह से या किसी गवर्नमेंट पॉलिसी की वजह से बैंक में या NBFCs में गिरावट आती है और आपको लगता है अच्छी कंपनी, हम वीडियो समय समय बनाते रहेंगे, तो आप उसमें थोड़ा सा और ज़्यादा क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो जो इन दसों में से जो भी, जैसे Sakuma exports अभी गिरावट है काफ़ी ज़बरदस्त, माइक्रो कैप कंपनी है और इसमें अभी 27 के भाव पे ट्रेड कर रहा है, 26 रुपये समथिंग पे, तो उसमें आप ज़्यादा, आप जब और गिरावट आगे मिलती है, Deepak nitrite में भी अगर और गिरावट मिलती है तो और भी थोड़ा क्वान्टिटी बढ़ाते जाइए, समय समय पर हर महीने लेते जाइए। तो ये स्ट्रेटजी होनी चाहिए, SIP भी कर सकते हैं। Thank you for watching this video.